वाले कोबरा वर्सेस देव के बीच होने वाले आज के आखिरी यानी कि पांचवें ईसीएस टी मैच के बारे में एक एक प्लेयर का पूरा पूरा एनालिसिस, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाला है, इस मैच का आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, को दो से तीन आपके लिए कौन से रिस्की प्लेयर होंगे जो कि आपको इस मैच में जीएल में पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे, स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज़ का ध्यान देना है, ये जो भी मैं आपको वीडियो में एक टीम बना के दूंगा ये एक हमारे एनालिसिस बेस के ग्यारह प्लेयर्स की टीम होगी। मान लो कि हमारे वीडियो की टीम में कोई प्लेयर ना खेल रहा हो या फिर लाइनअप आने के बाद मुझे कोई चेंज करना होगा तो जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए जरूरी भी है, आसान भी, एकदम फ्री भी रहने वाला है। सेवेंटी वन थाउजेंड करीब सब्सक्राइबर यानी कि लोग पहले ही से फ्री में ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन हो जाना। आगे ना कोई भी मैच मैं आपको यहीं पे कवर करके देने वाला हूँ। हमारे चैनल को आपको ज्वाइन होने के लिए करना कुछ भी नहीं है, आप अभी हमारी जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसी के टाइटल को आप जैसे ही क्लिक करोगे डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, सबसे ऊपर आपको लिंक पिन किया हुआ मिल जाएगा, ना मिले तो कमेंट सेक्शन में ऑप्शन जाना, सबसे पहला आपको जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा, तो फ्री में ज्वाइन कर लेना। आगे आने वाला कोई भी मैच मैं आपको यहीं पे कवर करके देने वाला हूँ। सबसे वेन्यू को जाने ये जो मैच होने वाला है ये आपको जीबी ओवल के स्टेडियम का होगा। यहाँ पे आपको एक सौ एक रन करीब का एवरेज स्कोर है, यानी कि कहीं ना कहीं हाई स्कोरिंग गेम होगा। बल्लेबाजों को आपको फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना है। सबसे पहले देखो कोबरा की टीम इस सीजन में ना बी यू बी जैसी टीम को हरा करके आ रही है, जो कि इस सीजन में एक भी अपना मैच नहीं हारी थी, यानी कि सबसे स्ट्रॉन्ग टीम को हरा करके आ रही है और खुद भी इस सीजन का सिर्फ दो ही मैच हारी हुई है और सारे मैच अपने विन करके आ रही है। तो कहीं ना कहीं कोबरा की टीम इस सीजन की सबसे स्ट्रॉन्ग टीमों में से एक बन गई है और देव की टीम इस सीजन में अपने एक मैच, दो मैच, तीन, चार, पांच मैच अपने हारी हुई, यानी कि साफ नजर आ रहा है कि कोबरा की टीम में मैच विन करने के पूरे चांस हैं। सबसे पहले मैं देव के प्लेयर्स के बारे में कहूँगा, एच नजीर ओपनर आएगा, यू खाजला के साथ, तीसरे पे टी हफीज आएगा, नंबर फोर पे अहमद खान आएगा, नंबर फाइव पे डब्ल्यू बेस आएगा, फिर U Gori, U Habib, H Noori, F Iqbal, H Fiyaz और ए सुल्तान। ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन इनकी रहनी चाहिए, जिनमें इनके मेन बॉलर्स रहेंगे एफ इकबाल जो कि दो ओवर पूरा करेगा, एच नूरी जो कि दो ओवर पूरा करेगा, यू हबीब जो कि दो ओवर पूरा करेगा, अहमद खान जो कि आपको दो ओवर पूरा करेगा। ये चार इनके मेन बॉलर्स है। पांचवें बॉलिंग ऑप्शन है आपको यू गोरी नजर आएगा और एच फियास नजर आएगा। ये दोनों ये इनके पांचवें और सिक्स बॉलिंग ऑप्शन है। यू गोरी ने यहाँ पे एक ओवर किया, यहाँ पे दो ओवर किया, यहाँ पे एक ओवर किया, यहाँ पे दो ओवर किया, तो हो सकता है कि आपके में एक ओवर करे। एफ एच फियास ने यहाँ पे दो ओवर किया, यहाँ पे एक ओवर किया, यहाँ पे एक भी ओवर नहीं, यहाँ पे दो ओवर किया, यहाँ पे एक ओवर, यानी कि हो सकता है कि इस मैच में एक ओवर करे या फिर वो भी ना करे। तो सबसे ज़रूरी चीज़ मैं आपको कहूँ, अहमद खान के कई बार एक ओवर कम हो सकते हैं, कई बार एच नूरी को ऐसा हो सकता है कि एक भी ओवर ना दे, तो एक दो प्लेयर्स मतलब कभी कभी एक दो ओवर कभी ऊपर नीचे कर लिए जाते हैं जब एक्सपेरिमेंट कर रहे हो। तो सबसे ज़रूरी प्लेयर आपके लिए रहेंगे यू खासला, टी हफीज़ हो गया, अहमद खान हो गया, यू हबीब हो गया, एच नूरी हो गया, एफ इकबाल हो गया।
ये जो छः प्लेयर है ना, ये देव के अच्छे प्लेयर है। ये छः प्लेयर्स को आपको रोटेशन करना होगा। ये छः में से कोई ना कोई चार ऐसे ज़रूर होंगे जो कि आपको ड्रीम मतलब दी ड्रीम टीम में देखने को मिलेंगे। बाकी मैं आपको कहूँ कई बार एच नूरी फ्लॉप हो रहा है, यहाँ पे फ्लॉप हुआ है, यहाँ पर भी फ्लॉप हुआ है। बाकी बच्चों चारों मैच में अच्छा किया हुआ है, तो एच नूरी भी आपके लिए एक अच्छा प्लेयर रहेगा। बाकी मैं आपको कहूँ ये छः प्लेयर अच्छे प्लेयर है, इन छः में से फ्लॉप अगर हो रहा है तो ती हफीज़ यहाँ पे थोड़ा सा फ्लॉप हुआ, यहाँ पे थोड़े से रन बनाए, यहाँ पे फ्लॉप हुआ है, लेकिन सही प्लेयर आपका मन आप लेकर के चल सकते हो। वहीं सामने कोबरा की टीम की बात करूँ जिनमें बल्लेबाजी में ओपनर आएगा जफर उल्ला, जिसके साथ शकीर उल्ला आएगा, एस रसिक बिन तीसरे पे आएगा, मोहम्मद उस्मान नंबर फोर पे आएगा, एस भट्ट हो गया, ई जॉय हो गया, एस आसवत हो गया, एस कुमार हो गया, उसके अलावा एम बुरहान हो गया, ए वेंकटेश हो गया, आर सावंत हो गया। कोबरा की टीम ने ना ये पूरी तरीके से एक्सपेरिमेंट किए गए हैं। ये दोनों में से कोई भी इनके ओपनर बल्लेबाज नहीं है, इनके ओपनर बल्लेबाज खेले ही नहीं है। और एस आसवत जो कि इनका ओपनर बल्लेबाज है, मेनली बल्लेबाज है, बल्लेबाजी में ओपनर है, लेकिन इसका बल्लेबाजी क्रम जरा देखो कहाँ भेजा गया, सेवन नंबर पे। तो ये चीज़ें हैं कि कई बार एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। मुझे लगता है कि इस मैच में शायद अपनी मेन टीम खिलाए और अपने मेन जो ओपनर्स हैं उनको वापस लाया जाए। तो सबसे पहले मैं आपको कहूँ एस रसिक बिन, जो कि आपके लिए कैप के लिए नंबर वन चॉइस रहेगा, जो कि कोबरा की टीम की ओर से लीडरशिप कर रहा है, चाहे वो बल्लेबाजी हो या बॉलिंग हो, किसी भी मैच से किसी भी मैच में फ्लॉप नहीं हुआ, हर मैच में आपको अच्छा करके दिया हुआ है। बॉलिंग से ये दो ओवर पूरा करेगा। उसके अलावा यहाँ से आप देखोगे आखिरी वाले मैच में ई जॉय ने दो ओवर पूरा किया जहाँ पे इसको चार विकेट मिले हुए हैं। एस आसवत ने आखिरी वाले मैच में दो ओवर किया जहाँ पे तीन विकेट मिले हुए, यानी कि आखिरी वाले मैच में कोबरा की टीम ने पूरी तरीके से एक्सपेरिमेंट किया, जहां पर इनके इन्होंने दो ऐसे बॉलर्स को बॉलिंग दिया जो कि ज़्यादातर मैचेस में बॉलिंग नहीं कर रहे। इन्होंने दो ऐसे ओपनर्स को बल्लेबाजी में लाया जिन्होंने इस सीज़न से पहले कभी अच्छा किया ही नहीं है और कभी ओपनर आए ही नहीं है। यानी कि कोबरा की टीम ने आखिरी मैच में पूरा एक्सपेरिमेंट किया हुआ है। मैं इनके अगर मेन बॉलर्स की बात करूँ, एम बुरहान जो कि इनका मेन बॉलर, आखिरी मैच में एक भी ओवर नहीं मिला। ए वेंकटेश राजन जो कि इनका मेन बॉलर नहीं है, आखिरी मैच में दो ओवर किया हुआ है। इनके मेन बॉलर में आपको नाम कहूँगा संजय कुमार हो गया, एम बुरहान हो गया, एस भट्ट हो गया, एस रसिक बिन हो गया, ये चार इनके मेन बॉलर्स हैं। लेकिन और उसके अलावा आर सावंत भी कई बार दो ओवर पूरा करा, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने ए वेंकटेश राजन को दो ओवर दिया, इन्होंने एस आसवत को दो ओवर दिया, इन्होंने ई जॉय को दो ओवर किया, इन्होंने एस रसिक बिन को दो ओवर दिया, ये चार। उसके अलावा इन्होंने एक एक ओवर बॉलिंग आर सावंत को दे दिया एक ओवर, और एक ओवर बॉलिंग बचा हुआ है यहाँ पे किसी को दिए होंगे या फिर नौ ही ओवर का मैच खेला गया। तो इस तरीके से कोबरा ने बॉलिंग कराया। बाकी मैं आपको कहूँ कि कोबरा के कौन से ज़रूरी प्लेयर रहेंगे जिनको आप एक्सपेरिमेंट के बाद भी ले सकते हो, उनको मौका मिलना चाहिए, जिसमें नाम है रसिक बिना का, जिसमें नाम है ई जॉय को आप ले लेना, एस आसवत को ले लेना, संजय कुमार को ले लेना। ये जो चार प्लेयर हैं ना, ये आपके लिए ज़रूरी प्लेयर रहेंगे। बाकी अगर आप रिस्की टीम बना रहे हो, एक काम करना, एम बुरहान के ऊपर रिस्क लेना, एस भट्ट के ऊपर रिस्क लेना, उसके अलावा अगर आपका मन है तो आप एम उस्मा, मोहम्मद उस्मा के ऊपर रिस्क लेना। ये तीनों प्लेयर आपको कमाल का परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। आर सावंत और ए वेंकटेश में से किसी एक ही को मौका मिलेगा, जिसको मौका मिलेगा वो अच्छा करके आपको दे सकता है। मैं अपने फैंटेसी टीम में कौन से ग्यारह प्लेयर्स को लेकर के चलने वाला हूँ, सीधे सीधे ऐप को और चलते हैं, कोई बिना बकवास किए मैं अपनी टीम में किसको लेकर के चलने वाला हूँ। यू खासला हो गया, ममून खान हो गया, आपके लिए ज़रूरी रहेंगे, लेकिन ममून खान को आखिरी वाले मैच में ना प्लेइंग इलेवन में खिलाया नहीं गया। अगर ममून खान को खिलाया जाए तो बिना कुछ भी सोचे लेकर के चलना, क्योंकि ओपनर बल्लेबाज अभी मैं ऐसा आसवत को लेकर के चलने वाला, यहाँ से चनूरी हो गया, मोहम्मद उस्मा हो गया, बाकी यहाँ से कोई भी बिल्कुल भी सही ऑप्शन नहीं। सकीर उल्ला को आखिरी मैच में ओपनर भेजा गया तो मैं इसको लेकर के चल रहा हूँ। एस रसिक बिन हो गया, अहमद खान हो गया, संजय कुमार हो गया, उसके अलावा एम बुरहान आखिरी मैच में एक भी ओवर नहीं मिला। एस भट्ट आखिरी वाले मैचेस में इन दोनों में से किसी को भी एक भी ओवर नहीं मिला हुआ है। इस जॉय ने आखिरी मैच में दो ओवर बॉलिंग करके इसको चार विकेट मिले हुए, तो इसको लेकर के चलूंगा। अब आपको सोचना है कि आपको ती हफीज़ और एम बुरहान में से किसी एक को लेना। ती हफीज़ बल्लेबाजी में कई बार तीसरे पर आ रहा है, शुरू के मैचेस में बॉलिंग भी किया हुआ। अभी मैं एम बुरहान को लेकर के चलने वाला हूँ। यहाँ से सबसे पहले एफ इकबाल, जो कि इस समय का इनका मेन बॉलर, इस तरीके से आप इसको लेकर के चल सकते हो। बाकी अगर आपका मन है एम बुरहान को ना लेकर के आप किसी दूसरे प्लेयर को लेकर के चल सकते हो। ये हमारे लिए सारे ऐप के लिए टीम बन गई, जहाँ पे आप मान लो अपने एक बॉलर को भी लेकर के चल पाओ, क्योंकि इसके अलावा कोई भी बॉलिंग ऑप्शन इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। अगर आपका मन है आप यहाँ से यू हबीब या फिर ये माथुर को ले सकते हो, लेकिन ये माथुर को खिलाया नहीं गया। अब मान लो कि आप किसी ऐसे आप ऐप को खेल रहे हो जहाँ पे तीन बॉलर्स को लेकर के चलना मजबूरी है, वहाँ पे आपको क्या करना होगा, वहाँ पर आपको सबसे पहले काम करना होगा बुरहान को निकालना और संजय कुमार को निकालना। यहाँ से अगर आपका मन है एस आसवत को निकाल लेना, क्योंकि आखिरी वाले मैच में भले ही इसने दो ओवर पूरा किया हुआ लेकिन कुछ कंफर्म नहीं है। यहाँ से यू गोरी को ले लूंगा, यू हबीब को ले लूंगा। इसके अलावा आप एक और काम करके चल सकते हो, अगर आपको लग रहा है कि मोहम्मद सुलेमान और आर सावत ये दोनों में से कोई एक आपको अच्छा करके दे सकता है, आपका मन है आप रिस्क लेना चाहो लेकर के चल सकते हो। मैं क्या वी सी रसिक बिना को कैप कहूँगा, बिना कुछ भी सोचे आपको लेकर के चलना। यू खासला को वी सी बनाऊंगा, क्योंकि बल्लेबाजी से किसी भी मैच में ये फ्लॉप हो ही नहीं रहा है। तो ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी वो मैं आखिरी के पाँच मिनट में इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में सबसे पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना।